आप सभी को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का चैनल Astrologer में। और आज के इस video में हम जानने वाले हैं कि आने वाले सप्ताह में किन राशि वालों के जीवन में सबसे ज़्यादा बदलाव हो सकते हैं, क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं, क्या होगा प्रेम जीवन में, क्या होगा करियर में, व्यापारियों के साथ क्या कर सकते हैं सुखी जीवन के लिए। आइए सबसे पहले जानते हैं कि आने वाले सप्ताह के कुछ महत्वपूर्ण मुहूर्त। इस सप्ताह 9 मार्च मंगलवार को विजया एकादशी का व्रत रहेगा, तो जो लोग एकादशी का व्रत करते हैं वो लोग 9 मार्च को कर सकते हैं। कृष्ण पक्ष का प्रदोष व्रत 10 मार्च बुधवार को रहेगा। 11 मार्च बुधवार को महाशिवरात्रि का पर्व मनेगा। 13 मार्च शनिवार को अमावस्या रहेगी। शनि अमावस्या होने के कारण बहुत ज्यादा महत्व रखेगा ये दिन। आइए जानते हैं किन राशि वालों के जीवन में सबसे ज्यादा परिवर्तन देखने को मिलेगा 7 मार्च से लेकर 13 मार्च के बीच में। पहली राशि है धनु। मार्च के दूसरे सप्ताह के शुरुआत में धनु राशि के लोगों को भाग्य का साथ मिल सकता है, जिससे आय के स्रोत खुलेंगे, रचनात्मकता बढ़ेगी, भाई बहनों के सहयोग से रुके कार्य पूरे होने के योग बनेंगे। आने वाले सप्ताह में अचानक से भूमि संबंधी कोई बड़ा सौदा आप कर सकते हैं, परंतु आपको सतर्क रहना होगा, अन्यथा धोखा और बदनामी भी हो सकती है। किसी पर भी अंधा विश्वास ना करें तो अच्छा रहेगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य में अचानक से गिरावट हो सकती है, जो कि आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है, अतः ध्यान रखें उनका। रुका धन प्राप्त हो सकता है, अगर किसी को उधार दे रखा हो तो इस सप्ताह आपको मिल सकता है। अगर आप किसी से प्रेम करते हैं तो उनके साथ इस सप्ताह मनमुटाव बढ़ सकता है, अतः ध्यान रखें और किसी भी प्रकार के बहस से बचें। आने वाले सप्ताह में आपको किसी भी प्रकार के सट्टे से दूर रहना चाहिए और अगर आप शेयर मार्केट, कमोडिटी मार्केट से जुड़े हैं तो ज़्यादा जोखिम ना उठाएं। अनावश्यक यात्राओं से अपने आप को बचा के रखें, अन्यथा आपको सोच से ज़्यादा खर्चा करना पड़ सकता है। उच्च अधिकारियों से व्यवहार करते समय सावधानी बरतना होगी और पिता के स्वास्थ्य का भी आपको ध्यान रखना होगा। जीवन में से रुकावटों को दूर करने के लिए धनी रा-, धनु राशि वालों को हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए और सूर्य को नियमित अर्घ देना चाहिए।
दूसरी राशि है मकर। अगर आपकी राशि मकर है तो सप्ताह के मध्य में आपके जीवन में काफी बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं, जैसे रचनात्मकता बढ़ेगी, संपर्क क्षेत्र बढ़ेगा, साथ ही मन थोड़ा अस्थिर भी होगा, जिससे आप छोटी-छोटी बातों पर क्रोध भी कर सकते हैं। कामकाज की बात करें तो आने वाले सप्ताह में कामकाज को बढ़ाने के बहुत अच्छे मौके आपको मिलेंगे और आप उनका इस्तेमाल भी पूरा पूरा कर पाएंगे। नौकरी करने वाले और व्यापारी दोनों को भी पूरा लाभ मिलेगा march के दूसरे सप्ताह में। जीवन में किसी खास के प्रवेश के कारण आपको रोमांच होगा। ससुराल पक्ष से व्यवहार करते समय सावधानी बरतें, अन्यथा समस्या उत्पन्न हो सकती है। जीवन साथी या दोस्तों के सहयोग से भी आपको लाभ मिलने के योग बनते हैं। अगर मकर राशि के लोग शेयर मार्केट, कमोडिटी मार्केट या फिर सट्टा बाजार से जुड़ा कोई काम करते हैं तो ध्यान रखें कि लालच आपको नुकसान पहुंचा सकता है, अतः ध्यान रखें। जीवन में शुभता के लिए मकर राशि वालों को शनिदेव की आराधना करनी चाहिए। तीसरी राशि है कुंभ, जिनके जीवन में ज्यादा परिवर्तन देखने को मिल सकता है march के दूसरे सप्ताह में। march के दूसरे सप्ताह के अंत में कुंभ राशि वालों के जीवन में ज्यादा परिवर्तन देखने को मिल सकते हैं, जैसे नई नीतियां आप बना पाएंगे। अपने व्यापार और काम को बढ़ाने के लिए भूमि में निवेश करने के बारे में सोच सकते हैं। भाग्य का साथ मिलेगा, जिससे रुके कार्य पूरे होने के योग अच्छे बनते हैं। अचानक से कोई बड़ा मुनाफा आपको रोमांचित कर सकता है, अतः अपने आप को तैयार रखें। आपको किसी पर भी अंधा विश्वास नहीं करना चाहिए, अन्यथा धोखा और बदनामी हो सकती है। प्रेम जीवन सामान्य रहेगा, परंतु जीवन साथी से मनमुटाव हो सकता है या फिर जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर परेशानी हो सकती है। अगर कुंभ राशि वाले शेयर मार्केट, सट्टा बाजार या कमोडिटी मार्केट से जुड़े हैं तो इस सप्ताह सावधानी से काम करें। शुभता के लिए आने वाले सप्ताह में कुंभ राशि वालों को अपने कुल देवी का पूजन करना चाहिए या फिर महालक्ष्मी का पूजन करना चाहिए। तो इस प्रकार हमने देखा कि आने वाले सप्ताह में किन राशि वालों के जीवन में सबसे ज्यादा बदलाव देखने को मिल सकता है। उम्मीद है आप अपने जीवन को बेहतर तरीके से जी पाएंगे और आने वाले हर मौके का फायदा पूरी तरीके से उठा पाएंगे। यदि आप अपनी कुंडली पर चर्चा करना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि कौन से ग्रह आपको सपोर्ट करते हैं, कौन से ग्रह आपको नुकसान पहुंचा रहे हैं, क्या करना चाहिए ज्योतिष अनुसार, तो आप संपर्क कर सकते हैं। राशिफल पढ़ने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप लिंक पर भी क्लिक कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।